Hello everyone, I Harmeet welcome you all on Daily Vocabulary session by Digital tyari यानी G V S। तो आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स, जानेंगे उनके सिनोनिम्स, एंटोनिम्स और उनके पार्ट ऑफ स्पीच को, साथ ही उनका यूज भी देखने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे आज की मोटिवेशन से, और ये जो लाइन है, ये जो मोटिवेशन है, ये जो कोटेशन है, ये मेरा फेवरेट है और इसका मतलब है कि never accept something which is not acceptable. ऐसी चीज जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है, यानी जिसको स्वीकार नहीं किया जा सकता, तो उसको कभी भी एक्सेप्ट मत कीजिए, चाहे वो बैड बिहेवियर हो, चाहे बैड अपॉर्चुनिटी हो। तो ऐसी भी कोई भी अनएथिकल या ऐसी चीज जो आपको लगता है कि नहीं ये एक्सेप्टेबल नहीं है, तो उसको कभी भी एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर लाइफ में अपॉर्चुनिटीज की बात हो रही है या किसी पर्सन के बिहेवियर की बात हो रही है, तो कभी भी ऐसी गलत चीजों को एक्सेप्ट नहीं करना, राइट। एक्सेप्टेबल से याद आया कि एक्सेप्टेबल का एक सिनोनिम होता है एडमिसिबल। ठीक है, एडमिसिबल, एक्सेप्टेबल का एडमिसिबल, राइट। सो एडमिसिबल का भी मतलब क्या होता है? एक्सेप्टेबल। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। तो आज का फर्स्ट वर्ड देखते हैं। तो आज का फर्स्ट वर्ड है पर्क्यूसाइट्स। पर्क्यूसाइट्स या पर्कीसाइट्स, जिस तरह से भी आप प्रोनाउंस करते हैं, तो it's perquisites. Perquisite का मतलब होता है कि जब आप एक जॉब करते हैं या फिर कहीं पर कोई एम्प्लॉय की तरह आप हैं, तो वहां पर आपको सैलरी मिलती है। उस सैलरी के अलावा जो आपको अदर बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे मेडिकल बेनिफिट्स या फिर आपको हाउस रेंट अलाउंस मिलता है या इंश्योरेंस मिलता है या किसी भी तरह की का सैलरी के अलावा आपको बेनिफिट मिलता है, उसे हम बोलते हैं पर्किसाइट, यानी रियायत कह सकते हो आप, या फिर कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट आप बोल सकते हो। ठीक है, सो पर्किसाइट का मतलब क्या होता है? एक्स्ट्रा बेनिफिट। ठीक है, पर्किसाइट क्या है? एक नाउन वर्ड है, ठीक है, और कुछ जगह पर पर्किसाइट्स को वर्ब की तरह भी यूज मैंने देखा है इसका, कि किसी को पर्किसाइट करना या फिर किसी को कुछ फायदा देना या कुछ एक्स्ट्रा एडवांटेज देना, वो पर्किसाइट का मतलब हो जाता है। ठीक है, इसको शॉर्ट्स में ना, शॉर्ट में बिल्कुल एकदम स्लैंग लैंग्वेज में पर्क्स भी बोलते हैं, कि जैसे जॉब लगती है तो पूछते हैं ना कि भाई सैलरी मिल रही है, अच्छा और क्या क्या पर्क्स हैं, तो पर्किसाइट्स का शॉर्ट फॉर्म पर्क्स बोला जाता है। और वो जो आप चॉकलेट खाते हैं ना पर्क्स, वो भी इसी से बनी है कि कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट, राइट। चलिए जी, सो ये चीज समझ में आ गई। तो कभी भी अगर कोई पर्क्स बोलेगा तो आप उसको बोलिए पर्क्स नहीं होता, पर्किसाइट्स होता है। ठीक है, चलिए जी, सिनोनिम्स इसके हो जाएंगे ग्रेचुटी। ग्रेचुटी भी एक ऐसा एडवांटेज होता है जो कि आपको सैलरी के अलावा मिलता है। ठीक है, एक टिप हो गई एक्स्ट्रा या फिर कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट हो गया, ओके, सो ये आपका बोनस हो गया। तो इस तरह के सिनोनिम्स इसके बन सकते हैं।
ओके, एंटोनिम्स होता है, एंटोनिम इसके हो जाएंगे डेट्रीमेंट। वैसे डेट्रीमेंट एक क्लोज तो नहीं, लेकिन हाँ बहुत दूर का एंटोनिम हो सकता है, लेकिन मैंने ये डेट्रीमेंट वर्ड इसलिए लिया है क्योंकि डेट्रीमेंट खुद में एक इंपॉर्टेंट वर्ड है। डेट्रीमेंट का मतलब होता है डैमेज, यानी किसी को कोई नुकसान देना, और यहाँ पर डैमेज का मतलब फिजिकल डैमेज से नहीं है, यहाँ पर डैमेज का मतलब है कुछ फाइनेंशियल डैमेज किसी को देना, कुछ फाइनेंशियल नुकसान देना, तो वो डेफिनेटली पर्किसाइड का एक कहीं ना कहीं एक एंटोनिम हो जाएगा। तो डेट्रीमेंट याद रखिएगा, किसी को डेट्रीमेंट देना, किसी को डेट्रीमेंट किसी पर लगाना, यानी उस पर कोई जुर्माना लगाना या डैमेज लगाना, ठीक है। चलिए जी, लॉस, किसी का नुकसान कर देना, ठीक है। चलिए जी, तो ये क्या हो जाएंगे, पर्किसाइड्स के एंटोनिम हो जाएंगे। यूज देख लेते हैं कि though the salary offered by the company is not high, कि हालांकि जो सैलरी मुझे मिल रही है कंपनी से, जो उन्होंने मुझे ऑफर की है वो बहुत ज्यादा हाई नहीं है, बहुत ज्यादा नहीं है, पर the perquisites are quite handsome, जो हमारी पर्किसाइट्स हैं यानी यहाँ पर जो अदर बेनिफिट्स मिलेंगे सैलरी के अलावा वो काफी ज्यादा हैंडसम है। अच्छा, ये जो हैंडसम का मतलब होता है बहुत ही अच्छा, ठीक है। हैंडसम का मतलब सिर्फ ये नहीं कि हैंडसम क्यों वर्ड यूज किया है, पर्किसाइड तो एक चीज होती है, ऐसा नहीं है। किसी भी चीज को अगर हम हैंडसम बोलते हैं, जैसे हैंडसम सैलरी, तो मतलब बहुत अच्छी सैलरी। हैंडसम पर्सन, पर्सन के लिए भी यूज होता है ये एक एडजेक्टिव, और किसी चीज के लिए भी हो सकता है। तो हैंडसम का मतलब बहुत अच्छा, बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, राइट। सो यहाँ पर जो पर्किसाइट्स है कंपनी के वो बहुत ही अच्छे हैं। तो ये हो गया हमारा पर्किसाइट वर्ड, ठीक है। चलिए जी, अब नेक्स्ट वर्ड की तरफ कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट वर्ड जो आपने कई बार ना पुरानी मूवीज में तो जरूर सुना होगा, वो वर्ड है मैग्नेट। पुरानी मूवीज में या जब आप होता है ना किसी बिजनेस टाइकून की बात होती है तो कहते हैं कि ये तो मैग्नेट है। अब मैग्नेट का वैसे हिंदी मतलब तो थैली शाह लिखा होता है, लेकिन ये मुझे मुझे भी नहीं पता था कि ये मतलब होता है हिंदी में। लेकिन मैग्नेट का मतलब समझते हैं कि देखिए, मैग्नेट किसी भी इंडस्ट्री में या किसी भी फील्ड में जो सबसे हाई पोजीशन पर पर्सन होता है ना, हाई पोजीशन पर यहाँ पर मेरा मतलब है मनी में, जैसे कि फॉर एग्जांपल जैसे बॉलीवुड में सबसे जो रिचेस्ट एक्टर होगा, ठीक है, बिजनेस की इंडस्ट्री की बात करें तो उसमें जो सबसे सक्सेसफुल यानी सबसे रिचेस्ट पर्सन होगा, राइट, तो उस पर्सन को हम बोलते हैं उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री का या उस पर्टिकुलर फील्ड का मैग्नेट, ठीक है। तो मैग्नेट का मतलब एक पावरफुल पर्सन, एक रिच पर्सन, राइट, ऐसा पर्सन जिसके पास बहुत ज्यादा पावर है, बहुत ज्यादा सक्सेस है लाइफ में, ठीक है, उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में, तो हम उसे क्या बोलेंगे, उस इंडस्ट्री का मैग्नेट बोलेंगे। जैसे कि इसका एक सिनोनिम हो सकता है, आपने बिजनेस टाइकून सुना होगा कि एक पर्सन अगर बिजनेस टाइकून है यानी वो बहुत ही बड़ा बिजनेसमैन है और बहुत ही फेमस है, बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, बहुत ही सक्सेस उसको मिली है अपनी इंडस्ट्री में, ठीक है, तो उसे हम बिजनेस टाइकून बोलते हैं। तो वैसे ही मैग्नेट, ठीक है, जब भी न्यूज़पेपर वगैरह में आप देखते हैं ना, तो वहां पर आप देखते हैं कि मैग्नेट वर्ड यूज होता है कि हमारी जो कंट्री के मैग्नेट्स हैं उनको बहुत ज्यादा टैक्स पे करते हैं, राइट। तो इस तरह की चीजें मैग्नेट वर्ड काफी ज्यादा यूज होता है। ओके, चलिए जी, तो मैग्नेट एक नाउन भी है और कहीं कहीं ये एक एडजेक्टिव की तरह भी यूज किया जाता है। चलिए जी, सिनोनिम्स इसके देख लेते हैं। एक तो किंग, मतलब उस जगह का राजा, उस इंडस्ट्री का राजा, लेकिन जो मैग्नेट वर्ड आया है ना, ये ग्रीक लैंग्वेज के किंग से आया है, तो इसीलिए किंग इसका एक सिनोनिम हो जाएगा। पावर नहीं, पावरफुल इसका एक सिनोनिम हो जाएगा। उसके अलावा टाइकून, मैंने आपको बताया बिजनेस टाइकून या किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री का टाइकून, तो मतलब वो मैग्नेट होता है। ठीक है, चलिए जी, एंटोनिम्स इसके हो जाएंगे पुअर, अगर कोई पर्सन बहुत गरीब है उस इंडस्ट्री में स्पेशली, लूजर आप कह सकते हो, राइट, एमेच्योर आप कह सकते हो, एमेच्योर यानी वो पर्सन जो कि बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं है या फिर अभी जिसने शुरुआत ही की है, नेव आप बोल सकते हो। चलिए यूज देख लेते हैं तो बहुत अच्छे से समझ पाएंगे कि Jamshedji Tata was the steel magnate of India. जो जमशेदजी टाटा थे जिन्होंने स्टार्ट किया था टाटा फर्म को, वो हमारे इंडिया के स्टील मैग्नेट थे, यानी जो स्टील मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री थी उसमें सबसे ज्यादा पावरफुल, सबसे ज्यादा रिचेस्ट पर्सन थे। ठीक है, तो स्टील मैग्नेट यानी स्टील की इंडस्ट्री में सबसे जो टॉप पर बिजनेसमैन था वो कौन था? जमशेदजी टाटा। तो मैग्नेट का मतलब समझ में आ गया। तो ऐसे ही आपको क्या बनना है, मैग्नेट बनना है अपनी पर्टिकुलर इंडस्ट्री में। चलिए जी आगे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एलोकेट। एलोकेट एक वर्ब है, ठीक है, और एलोकेट का मतलब होता है कोई चीज को डिस्ट्रीब्यूट करना, बांटना, ठीक है। और यहाँ पर जो आप बांट रहे हो ये आप डोनेशन के लिए नहीं बांट रहे हो, बल्कि या तो आपसे किसी ने कोई चीज खरीदी है इसलिए आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, या फिर वो पर्सन डिजर्व करता है इसलिए आप एलोकेट कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पर बांटने का मतलब, डिस्ट्रीब्यूट करने का मतलब डोनेशन वाला नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आवंटित करना यानी अगर मुझसे किसी ने कोई चीज खरीदी है या मैं लाइबल हूँ किसी को कोई चीज पे करने के लिए या देने के लिए, तो मैं उसको अगर डिस्ट्रीब्यूट करती हूँ तो मैं क्या कर रही हूँ, एलोकेट कर रही हूँ, यानी उसको उसकी पावर, जो पावर है, जो पोजीशन है वो दे रही हूँ, ठीक है। चलिए जी, सिनोनिम्स इसके हो जाएंगे अलॉट, ठीक है, एलोकेट या फिर अलॉट करना, किसी को कोई चीज देना, असाइन करना, कोई पर्टिकुलर प्रोजेक्ट है वो मैंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया बाकी सारे एग्जीक्यूटिव्स में, या फिर ये जो सबसे ज्यादा वर्ड यूज होता है ना अलॉटमेंट, ये होता है शेयर मार्केट में। जब एक कंपनी नए शेयर्स निकालती है और आप शेयर्स को एप्लीकेशन भेजते हो कि हाँ हमें ये शेयर खरीदना है, तो कंपनी क्या करती है, जब अगर मान लो आपका नाम आ गया तो वो कंपनी क्या करेगी, आपको अलॉट करेगी शेयर, यानी आपको डिस्ट्रीब्यूट करेगी कि आपके नाम पर ये शेयर हमने आपको दे दिए, ठीक है। तो एलोकेट करना या फिर अलॉट करना यानी डिस्ट्रीब्यूट करना, डिस्ट्रीब्यूट भी इसका एक सिनोनिम हो जाएगा। लेकिन अगर मैंने मैंने वापस से बोल रही हूँ कि यहाँ पर डोनेशन वाला डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, यहाँ पर वो चीज आपको देनी जो कि आप डिजर्व करते हो या फिर जिसके लिए आपने पे किया है, ठीक है। चलिए एंटोनिम्स इसके हो जाएंगे होल्ड करना यानी अपने पास रोक लेना, विद होल्ड अगेन कोई चीज रोक लेना अपने पास, किसी को नहीं देना। यूज देख लेते हैं इसका कि the prime minister has allocated a huge sum for the uplift of those living below poverty line, कि जो प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने एक बहुत बड़ा फंड, बहुत बड़ा जो पैसा है वो आ, उन लोगों के लिए एलोकेट किया है जो कि बिलो पॉवर्टी लाइन है, यानी जो गरीबी रेखा है उससे नीचे आते हैं, उन लोगों के बेटरमेंट के लिए, उन लोगों के भले के लिए इतना बड़ा जो फंड है, यानी काफी बड़ा जो एक फंड है, सम ऑफ मनी है, उसे क्या किया है, एलोकेट किया है, यानी आवंटित किया है या फिर इशू किया है, ठीक है। इशू भी इसका एक काफी अच्छा सिनोनिम हो जाएगा, ठीक है। चलिए जी, तो एलोकेट का मतलब समझ में आ गया। तो एलोकेट का नाउन कैसे बनेगा, क्योंकि एलोकेट तो वर्ब है, तो ये हो जाएगा एलोकेशन, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, इसका नाउन वर्ड हो जाएगा, ये हो गया नाउन। एडजेक्टिव भी बना लेते हैं, एडजेक्टिव हो जाएगा एलोटेड, अलॉटेड, ठीक है, ये हो गया हमारा एडजेक्टिव, ओके। अच्छा, अलॉट का बनाए तो अलॉट का कैसा बनेगा, अलॉटमेंट, अलॉटमेंट हो गया नाउन। इस तरह से हमें पता होना चाहिए कि अगर अलॉट क्या है, वर्ब है, तो अलॉटमेंट क्या होगा, नाउन होगा, ठीक है। कि अलॉटमेंट किया गया हम ऐसा बोलेंगे, ठीक है, अलॉट किया ऐसा बोलेंगे, ऐसा नहीं बोलेंगे अलॉटमेंट किया या फिर अलॉट किया गया, ऐसा नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो इसीलिए पता होना चाहिए कि क्या वर्ब है, क्या नाउन है, क्या एडजेक्टिव है, क्या एडवर्ब है, कैसे यूज करना है। ओके जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारे इसके एंटोनिम होल्ड विदहोल्ड हो गए, राइट। चलिए जी, सो ये एंटोनिम्स हो गए, सिनोनिम्स हो गए और ये हमारा यूज हो गया, एलोकेट वर्ड हो गया। चलिए जी आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हमारे वर्ड पर। तो हमारा नेक्स्ट वर्ड है ऑसिलेट। ऑसिलेट, देखिए इसके दो मीनिंग है। वैसे तो ये एक फिजिक्स का वर्ड है जिसका मतलब होता है कि अगर कोई इस तरह से निडल है या फिर कोई इस तरह से हम कह सकते हैं कोई भी चीज है जो एक जैसे यहाँ जा रही है और फिर उसके बाद में सेम मूवमेंट में उधर जा रही है, राइट, इस तरह से मूव कर रही है सेम रिदम रिदम में, तो हम उसको क्या बोलेंगे कि वो चीज क्या कर रही है, ऑसिलेट कर रही है, यानी एक ही रिदम के साथ में इधर उधर मूव कर रही है सेम डिस्टेंस पर, तो वो होता है ऑसिलेट। लेकिन हम अगर इसका फिलोसॉफिकल मीनिंग देखते हैं तो इसका मतलब है ऐसा पर्सन जिसके इमोशंस बहुत जल्दी चेंज होते हैं, कभी वो खुश है, कभी दुखी है, कभी वो बहुत ज्यादा नाराज हो जाता है, कभी गुस्सा हो जाता है, राइट, कभी बहुत ही हैप्पी हो जाता है। तो ऐसा पर्सन जिसके इमोशंस, फीलिंग्स बहुत जल्दी चेंज होते हैं किसी पर्टिकुलर चीज के लिए, उस पर्सन के लिए हम ये जो वर्ब है ये यूज करते हैं ऑसिलेट, यानी वो थरथरा रहा है, यानी इमोशंस, उसका जो माइंड है वो एक जगह स्टेबल नहीं है, एक जगह नहीं रुक सकता। लेकिन अगर कोई चीज ऑसिलेट कर रही है यानी वो एक एक ही रिदम से इधर उधर इधर उधर मूव कर रही है या वाइब्रेट कर रही है, ठीक है जी। ऑसिलेट क्या है? एक वर्ब है, याद रखिएगा। दोनों मीनिंग मैंने आपको बता दिए हैं कि इसका फिजिक्स वाला मीनिंग भी क्या होता है और फिलोसफिकल मीनिंग भी क्या होता है। अब जैसे अगर हम इंग्लिश में अगर आपके ये वर्ड आता है तो डेफिनेटली इसका फिलोसफिकल मीनिंग आएगा। चलिए जी, तो सिनोनिम्स के हो जाएंगे, एक तो वाइब्रेट करना, स्विंग करना, राइट, या फिर चेंज बोल सकते हैं हम, क्योंकि इसका फिलोसफिकल मीनिंग हमने देखा तो, right. So vibrate, swing, change या ऑसिलेट के सिनोनिम्स होते हैं। एंटोनिम्स देख लेते हैं। एंटोनिम्स मतलब एक जगह पर स्टे करना, रुक जाना, ठहर जाना, रिमेन या एक ही जगह पर रहना, ठीक है। तो वो क्या होता है, इसका यूज हो जाएगा। या फिर बीइंग कांस्टेंट, ठीक है, बीइंग कांस्टेंट भी क्या हो जाएगा, इसका एक एंटोनिम हो जाएगा। मैं कांस्टेंट नहीं लिख सकती, क्यों? क्योंकि कांस्टेंट तो क्या है, एक एडजेक्टिव है, लेकिन मुझे तो अगर वर्ब का मैं बता रही हूँ एंटोनिम तो मुझे वर्ब फॉर्म में ही बताना पड़ेगा। चलिए जी, सो ऑसिलेट मतलब ऐसी चीज जो एक ही डायरेक्शन में इधर उधर मूव करती रहती है या फिर एक ही रिदम से मूव करती रहती है। लेकिन ऐसा पर्सन जिसकी फीलिंग्स बहुत ज्यादा जल्दी चेंज होते हैं, ऐसी एक्टिविटी को हम क्या बोलते हैं, ऑसिलेट, कि वो पर्सन क्या कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है। यूज देख लेते हैं कि persons with oscillating nature never stick to one option, कि ऐसे पर्सन जिनके नेचर कैसा होता है, ऑसिलेटिंग होता है। यहाँ पर जो ऑसिलेटिंग है एक एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। जैसे मैंने बताया कि हर वर्ड का एडजेक्टिव भी बनता है, इसका नाउन भी बनता है। अगर ये एक वर्ब है तो नाउन कैसे बनेगा, ऑसिलेशन, ठीक है, ऑसिलेशन मोस्टली यही इसका नाउन बनेगा। So person with oscillating nature, ऐसे लोग जिनका नेचर कैसा होता है, ऑसिलेटिंग होता है, वो कभी भी एक ऑप्शन पर स्टिक नहीं करते हैं, एक ही जगह पर नहीं रहते हैं, ठीक है। तो ऑसिलेटिंग यानी ऐसी चीज जो कि बहुत जल्दी चेंज होती है या फिर फ्रिक्वेंटली चेंज होती है, ओके। चलिए जी, तो ऑसिलेट वर्ड याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए जी, नेक्स्ट वर्ड है रैम्पेज, ठीक है। रैम्पेज, सबसे पहले तो बात कर लेते हैं रैम्पेज है क्या। रैम्पेज एक नाउन वर्ड है और रैम्पेज का मतलब रेज से आप इसको कहीं ना कहीं रिलेट कर सकते हो। रेज वर्ड हम बहुत बार कर चुके हैं, कई सारे सिनोनिम्स, कई सारे एंटोनिम्स में। रेज का मतलब होता है गुस्सा। जब कोई इंसान बहुत भड़क जाता है तो हम उसको क्या बोलते हैं कि वो गुस्से में बहुत ज्यादा भड़क गया है, एंग्री है, ठीक है। तो वैसे ही अगर बहुत बड़ी भीड़ यानी बहुत सारे लोग एक साथ भड़क जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं, तो उस सिचुएशन को हम बोलते हैं रैम्पेज, ठीक है। तो रेज से आप रैम्पेज याद रख सकते हैं। रेज मतलब जब एक पर्सन बहुत एंग्री हो गया, गुस्सा हो गया, भड़क गया, तो रैम्पेज क्या होता है, जब बहुत सारे लोग एक साथ भीड़ में भड़क जाते हैं या गुस्सा हो जाते हैं या इस तरह का कोई बहुत ही वायलेंस क्रिएट हो जाता है, तब उस सिचुएशन को हम बोलते हैं रैम्पेज, ठीक है। तो इसीलिए एक सिचुएशन की बात हो रही है तो सिचुएशन तो नाउन ही होती है। चलिए जी, ठीक है, तो रेज इसका एक सिनोनिम हो जाएगा। अपरोर, अपरोर मतलब बहुत जोर जोर से चिल्लाने लगना या फिर गुस्सा करना, ओके।
एंटोनिम्स इसके हो जाएंगे हार्मनी। हार्मनी में मतलब बड़ा पीसफुल काम से कोई चीज रहना, यानी ऐसी सिचुएशन जहाँ पे लोग बहुत शांत हैं, हार्मनी से रह रहे हैं, प्यार प्रेम से रह रहे हैं। काम, ठीक है, काम भी अगेन एक वर्ब भी है और एक नाउन भी है, ठीक है। पीस इसका एक सिनोनिम हो सकता है। चलिए जी, तो ये क्या हो गए इसके एक एंटोनिम्स हो गए, हार्मनी, काम, पीस, लव, ठीक है। सारी जो सिचुएशंस हो गई वो रैम्पेज के क्या हो जाएंगे, एंटोनिम्स हो जाएंगे। चलिए, तो ये वर्ड याद रखिएगा, अगेन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई सारे एग्जाम्स में देखा गया है। यूज देख लेते हैं इसका कि the demonstrators, demonstrators basically जो कोई आ, किसी चीज को प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं या किसी चीज के लिए आंदोलन कर रहे होते हैं, the demonstrators went on the rampage when the S P refused to listen to their grievances. कि जो डेमोन्स्ट्रेटर्स थे, यानी जो वहां पर प्रोटेस्ट कर रहे थे लोग या किसी चीज पर हड़ताल करे हुए थे, उन्होंने वो किस पर आ गए, रैम्पेज पर आ गए। यानी क्या सिचुएशन क्रिएट होगी रैम्पेज की, कब, जब एस पी ने मना कर दिया उनकी कोई भी दलीलें सुनने से, यानी उनकी ग्रीवेंसेस, उनकी जो मांगे थी या उनकी जो प्रॉब्लम्स थी वो सुनने से मना कर दिया, तो वो उन्होंने क्या सिचुएशन क्रिएट कर दी, रैम्पेज की। रैम्पेज मतलब भड़क गए या फिर बहुत ज्यादा वो वायलेंस हो गए, ठीक है। चलिए जी, तो रैम्पेज वर्ड याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। नेक्स्ट वर्ड और आज का लास्ट वर्ड है बेनेफैक्टर। बेनेफैक्टर का मतलब क्या होता है? बेनेफैक्टर एक ऐसा पर्सन जो किसी के बेनिफिट के लिए, किसी के फायदे के लिए कुछ डोनेट करता है, ठीक है। वर्ड याद होना चाहिए कि ऐसा पर्सन जो किसी और के, स्पेशली पुअर पीपल के, नीडी पीपल के बेनिफिट्स के लिए क्या करता है, डोनेशन देता है, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, बेनेफैक्टर। सिनोनिम इसका मीनिंग हो जाएगा दान करता, ठीक है। सिनोनिम्स इसके हो जाएंगे कंट्रीब्यूटर, ऐसा पर्सन जो कि किसने कोई कंट्रीब्यूशन दिया है या डोनेशन दिया है, प्रमोटर या फिर डोनेटर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएंगे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। ओके चलिए, सो बेनेफैक्टर क्या है? बेनेफैक्टर एक नाउन भी है और एक एडजेक्टिव भी है, डिपेंड करता है कि किस तरह से ये यूज हुआ है। ओके, सो बेनेफैक्टर का मतलब दान करता है या किसी के बेनिफिट के लिए जो कुछ डोनेशन देता है उसे हम क्या बोलते हैं, बेनेफैक्टर। एंटोनिम्स इसका दे देते हैं, एंटोनिम्स देख लेते हैं, ऑपोजर या फिर ओपोनेंट। ऑपोजर बोला जाता है ऐसा पर्सन जो किसी चीज को अपोज करता है, यानी मना करता है कि ये चीज नहीं होनी चाहिए, नहीं करना चाहिए। क्लोज तो नहीं बट हाँ एक बहुत दूर का इसका क्या हो सकता है, एक एंटोनिम हो सकता है। ओपोनेंट, ओपोनेंट मतलब प्रति, प्रतिद्वंदी, यानी एक जो आपको सपोर्ट कर रहा है और एक आपके जो अगेंस्ट में है उसे हम ओपोनेंट बोलेंगे। उसके अलावा एक क्रूअल जो वर्ड है वो भी इसका एक एंटोनिम हो सकता है, ठीक है। सो बेनेफैक्टर याद रखिएगा वर्ड, ऐसा पर्सन जो किसी के बेनिफिट के लिए डोनेशन देता है उसे हम बोलते हैं बेनेफैक्टर।
Use देख लेते हैं कि the hospital is named after its largest benefactor. जो ये हॉस्पिटल है ये किसके नाम पर है? इसके सबसे बड़े दानकर्ता के नाम पर, यानी इसके सबसे बड़े बेनिफैक्टर के नाम पर। तो ये जो पर्सन है जिसकी हम बात कर रहे हैं ये क्या है? एक बेनिफैक्टर है, यानी इसने जो लोग हैं जिनका इलाज हो नहीं पाता तो उनके बेनिफिट्स के लिए क्या किया है, बहुत ज्यादा डोनेशन दिया है और ये हॉस्पिटल बना है। तो इसीलिए ये वर्ड याद रखिएगा, कई बार ये बहुत सारी पैसेजेस में, बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में मैंने यही वर्ड देखा है। कोई भी यूं नहीं बोलता डोनेटर, इस तरह के वर्ड नहीं होते, ये वर्ड होता है मैन्युफैक्चर, बेनिफैक्टर। ठीक है, बहुत सारे स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में बेनिफैक्टर्स होते हैं, यानी जो उस ट्रस्ट के पार्ट होते हैं जहां जिसकी वजह से ये स्कूल जो है बना है, इन लोगों ने डोनेशन दिया है। ठीक है, तो ये वर्ड जरूर याद रखिएगा। ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना जिससे वीडियो हमारी कोई भी मिस ना हो, और हमारी जो टीम है वो आपके लिए बहुत मेहनत कर रही है जिससे आप अपने एग्जाम्स में अच्छा स्कोर कर पाओ। सो, कोई भी सजेशन हो, कोई भी नया वर्ड आपने कहीं देखा हो, कोई भी डाउट हो, कहीं पे भी vocabulary से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो ना, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं डेफिनेटली उसको अपनी नेक्स्ट स्लाइड्स में यूज करने वाली हूँ। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital tyari.